शहर में सडकों से बे सहारा गोवंश को पकड़ कर गोशाला भेजा जा रहा है इस दोरान गोवंशों को पकड़ते वाक्त उनके साथ कूर्ता बरतने के मामले सामने आ रहा है इसी मामले को लेकर गोव सेवकों ने जीम वंदना सिंग को ग्यापन देकर विरोज जता है दरसल एक वाहन में 4-7 गोवंशों को भर कर गोशाला ले जाया जाता है वहीं गोशालाओं का कहना है कि गोशालाओं में भी गोवंशों की देखरेक खान पान और इलाज की विवस्ता भी नहीं मिल रही है जिसके चलते गोवंश दम तोड़ रहे है इस मामले में डियम वंदना सिंग द्वारा गोवंशों की देखबाल के सक्त निर्देश दिये गए हल्दवानी सिधीपक अधिकारी के रिपोर्ट ये नगर निगम अभी वर्तमान में जो खतरना सांड है जो उनका एक अभियान नगर शेत्र में चला रहा है उनको पकड़कर गोशालाओं में भेजा जा रहा है इसके लिए जो उनके भरण पूशन की धनराशी होती है वो भी नगर निगम के द्वारा संबंधित गोशाला को दी जाती है और संबंधित जो पशू है उसकी टागिंग भी करी जाती है उसका जो उपचार है वो डॉक्टर्स की टीम भी रहती है क्योंकि इसके अंतरगत तो अगर घायल है या बिमार है तो उसके उपचार की विवस्था भी करी जाती है कुछ लोग अभी मुझ से मिले थे जिन्होंने ये एक दो इशू संग्यान में लाए हैं कुछ फोटोग्राफ्स वगेरा भी दिखाए जिसमें एक वाहन में चार पश्वूं को भरा जा रहा था वाहन में हमने परियाप्त स्पेस रखने के निर्देश नगर निगम को दिए यदि वाहन की शमता नहीं है तो उसमें दो तीन से जादा पशो एक साथ ना ले जाए जाएं ताकि किसी भी प्रकार की जो कुरूरता की स्थिति है वो उत्पन ना हो साथ में जो टीम रहती है पकड़ने वाले दल के साथ उसमें जो डॉक्टर्स होते हैं उनके पास परियाप्त मात्रा में दवाई की विवस्था रखने के निर्देश दिये हैं नगर निगम एक अच्छी पहल कर रहा है ये तो बात अच्छी है लेकिन कम से कम उनके बात तक के लिए जो है चारे पानी की विवस्था रहे जब तक की वो जिवित रहती है दूसरा हमारी समस्या है गाउं को लेकर भी है मैं गौला पार से आया वाओं तो गौला पार में भी बहुत बुरी स्थिति है क्योंकि गाय चाहे नगर निगम की हो चाहे हमाले पूरे देश की हो उसकी दूर्दसा होना गलत है तो आज इसी दर्ब में हमने मैडम को भी कहा है नियाले ने एक आदेश किया है जिसमें जितने भी ये बेसहरा गौवन्स हैं दुरखटना होने के कारण इनको कोई सुरक्से स्थान पैदा किया जाए तो अभी नगर निगम ने अभियान चलाया है जिसमें गौवन्स हो को बड़ी कुरूरता के साथ जो है ले जाये जा रहा है एक एम्बूलेंस में 556 गौवन्स कोई मैडिंग नहीं उसके अंदर और कुरूरता से ले जा के उसके बाद बैल पड़ाओ जैसे आसरों में भीज दिया गया है कि सबसे पहले तो यह था कि इनके लिए पहले तो वेवैस्ता बनाते तब उठाने के लिए कुछ कर दे कि चलो इनको ले जाना है दूसरा कुरूरता नो इनकी साथ मैं बाजपूर गोसाला में गया था वहां मैंने देखा कि छोटे-छोटे जो बच्चे हैं उनको भी बडो की सांथ रखका रित्ती भीड थी कि जब नीचे कि रहे तो बड़े सांथ उनके उपर से निकल जा रही हो ठाके उनको साइड भी निकर रहे है